नमस्कार, आप सभी का स्वागत व अभिनंदन करता हूं हमारे YouTube, Facebook व Instagram पर। दोस्तों, आज मैं आपको जानकारी दूंगा कि वर्ष 2024 के फ़रवरी महीने में तो हम प्रवेश कर ही चुके हैं। मैं आपको ये जानकारी दूंगा कि आखिर हमारे जीवन को किस प्रकार से ग्रह इस महीने में चलाएंगे, क्योंकि ये वर्ष बड़ा महत्वपूर्ण है और जिन राशियों के बारे में अभी आपसे चर्चा होगी ये भी बड़ी महत्वपूर्ण है। तो देरी ना करते हुए प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं। और अगर आप मुझसे मुंबई में मिलना चाहते हैं तो 5 फरवरी से 9 फरवरी तक मैं मुंबई में अवेलेबल रहूँगा। Kundli बनवाने के लिए, दिखाने के लिए, पूजा पाठ के लिए, रत्नों के लिए आप मुझे संपर्क कर सकते हैं। तो आइए विषय को आगे बढ़ाते हैं और सर्वप्रथम आपसे मैं बात करना चाहूँगा सिंह राशि के बारे में। देखिए, सिंह राशि जो होती है सूर्य की होती है, इसके राजा ही ग्रहों के राजा सूर्य हैं। अब यहां पर सबसे महत्वपूर्ण विषय ये रहेगा कि आपको मैं पहले ही आगाह कर देता हूं कि थोड़ा सा अलर्ट होकर के चलना पड़ेगा इस महीने, क्योंकि आपकी राशि के लॉर्ड दिनांक 13 फरवरी को अष्टम भाव में चले जाएंगे, यानी कि इधर आ जाएंगे और सूर्य की और शनि की युति बनेगी, अपनी राशि से अष्टम हो जाएंगे, शत्रु के घर में आ जाएंगे और उससे पहले सूर्य इधर पत्नी के घर में बैठे हैं। तो ऐसी स्थिति में सूर्य ग्रह का गोचर बड़ा महत्व रखेगा, बहुत ज्यादा। मैं आपको बता देता हूं कि अभी इधर है छठे भाव में, फिर इधर सप्तम में आ जाएंगे और उसके बाद अगले महीने जाएंगे अष्टम भाव में। तो यानी कि सूर्य का गोचर आगे आने वाले लगभग 2 महीने तक बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। तो इस महीने में सिंह राशि वालों को रोग, चोट, शत्रु, बाधा, भय, भ्रम, तनाव, टेंशन, ये सब किसी ना किसी रूप में बनी रहेंगी आपके इर्द गिर्द, ऐसे आपके ग्रह योग कहते हैं। अब उसके मैं और कारण आपको बताता हूं। एक कारण तो यह है कि सूर्य छठे और सप्तम भाव में। दूसरा कारण यह है कि बुध आपको यहां दिखाई दे रहे होंगे बैठे हुए मकर राशि में, उसके बाद इधर कुंभ में चले जाएंगे 20 तारीख को, तो ये भी ठीक नहीं है, मतलब बुध भी ठीक नहीं है, 20 दिन तो महीना ही निकल जाएगा, फिर बचेगा ही कितना। तो ऐसे में अलर्ट रहना है। अगर मैं आपसे ये बात करूं, जो कि मन में जिज्ञासा हो रही होगी कि फिर फाइनेंस का क्या होगा, पैसे का, तो मैं ये कहूंगा आपसे एक ही लाइन में, बहुत ध्यान से समझना मेरी बात को, धन से संबंधित लेन देन या धन से रिलेटेड कुछ भी करना चाहते हैं तो आपके लिए सबसे उत्तम समय रहेगा 20 तारीख से लेकर के और फरवरी महीने के एंड तक। इस टाइम पीरियड में ही आपको पैसा आएगा और इसी टाइम पीरियड में आपको पारिवारिक सुख भी मिलेगा और इसी टाइम पीरियड में जो भी मतभेद आपके जीवन में किसी भी रूप में चल रहे हैं उनसे आपको मुक्ति मिलेगी। ये मैं आपको पूर्ण रूप से कह देना चाहता हूं। इसके अलावा मैं आपसे कहूंगा कि इस महीने आपको अलर्ट रहना है। दाम्पत्य जीवन की बात करूं तो मैं कह सकता हूं कि 12 फरवरी के बाद कुछ सुकून मिलेगा, पर वो कुछ इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि शुक्र यहां जरूर आ जाएंगे पर शत्रु राशि को देखेंगे सिंह को, या शनि पहले से बैठे हैं शत्रु राशि को देख रहे हैं सिंह को, तो यानी कि सुकून मतलब कारक स्थान में आएंगे तो अभी से जो स्थिति है वो 20-25% बेटर हो जाएगी, बस इतना डिफरेंस आएगा। अगर मैं एजुकेशन की बात करूं तो मैं बोलूंगा हाँ, एजुकेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छा उत्तम है ये महीना। मैं भाग्य की बात करूं तो भाग्य आपका जॉब के दृष्टिकोण से अच्छा है। मैं बात करूं सुख सुविधाओं के दृष्टिकोण से, प्रॉपर्टी जमीन जायदाद से रिलेटेड, तो मैं बोलूंगा नहीं लेना। मैं बात करूं अगर आपके पुलिस केस मुकदमे की तो आपको बचाव की जरूरत है। बात करता हूं आपसे कन्या राशि के बारे में। कन्या वालों, आपकी राशि के स्वामी बुध होते हैं। यह महीना आपके मान सम्मान के लिए विशेष रूप से पहले 20 दिनों तक बहुत अच्छा है। पहले 20 दिनों तक ये महीना आपके धन के दृष्टिकोण से भी काफी अच्छा है। इनफैक्ट एक पैसे के लिए तो पूरा ही महीना ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूं बच्चों के दृष्टिकोण से तो मैं कहूंगा कि ये महीना अच्छा है। 12 फरवरी के बाद, 12 फरवरी तक थोड़ी दिक्कत रहेगी, पर 12 फरवरी के बाद संतान संबंधी सुख और गर्भवती महिलाओं को विशेष रूप से लाभ प्राप्त होगा। अगर मैं आपसे बात करूं इस महीने में तो एक उच्च के मंगल का प्रभाव 5 फरवरी से कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में विशेष सफलता आपको देता हुआ नजर आ रहा है। कुछ अकस्मात बड़ा धन लाभ, कोई बड़ी डील आपकी क्रैक हो सकती है, ऐसा योग बनता हुआ नजर आ रहा है। पर जब 20 तारीख से लेके और महीने के एंड तक बुध और शनि इधर छठे भाव में युति बनाएंगे तो ये युति बिल्कुल भी अच्छी नहीं होती है। इस युति में आपको दिक्कत आती है, तो आखिरी के 7-8 दिन थोड़ा अलर्ट रहे। अगर बात करी जाए जॉब की या सरकारी नौकरी में बैठे हुए लोगों के लिए तो मैं ये कहूंगा आखिरी के 7 दिन अलर्ट रहना है। पहले 20 दिन बिल्कुल उत्तम है, कोई दिक्कत नहीं है। यानी कि 20 तारीख शाम से और मंथ एंड तक अलर्ट रहिए। यदि बात करूं धार्मिक जीवन की तो मैं ये कह सकता हूं कि धार्मिक प्रयोजन कराने के लिए पाँच बारह, सॉरी, बारह फरवरी से समय बड़ा उत्तम लाभदायक दिखाई पड़ रहा है। यदि मैं अब आपसे विषय को आगे बढ़ाते हुए बात करूं तो तुला राशि को काउंट करूंगा और यह कहना चाहूंगा कि आपकी राशि के स्वामी शुक्र ग्रह, यहां सात नंबर लिखा है, इसके स्वामी शुक्र होते हैं, बहुत महत्वपूर्ण रोल प्ले करने वाले हैं इस पूरे महीने। और वो इसलिए क्योंकि इनका ट्रांजिट इधर हो जाएगा मकर राशि में, यानी कि 12 फरवरी के बाद सुख साधन, प्रॉपर्टी, वाहन, जमीन जायदाद और यहीं पर ही मंगल की और शुक्र की युति, क्योंकि मंगल यहाँ 5 फरवरी को आ जाएंगे और रुचक नाम का राजयोग और 12 फरवरी से मंगल शुक्र की युति, ये आपको प्रॉपर्टी, जमीन जायदाद, ये सब चीज़ें दे देगी। मंगलिक दोष के कारण क्रोध बढ़ेगा, पर आपके व्यक्तित्व के लिए, आपकी भाषा शैली के लिए, आपकी इच्छाओं के लिए, आपके संकल्प शक्ति के लिए बहुत अच्छा है। बस सरकारी नौकरी वालों को इस महीने ध्यान रखना पड़ेगा। हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से बोलूँगा ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि राहु का प्रभाव आपके स्वास्थ्य में है। बच्चों के लिए ये बोलूँगा कि 12 फरवरी से सूर्य शनि युति बिल्कुल अच्छी नहीं है, भंग करेगी, एजुकेशन को डिस्टर्ब करेगी, ध्यान एकाग्रता कंसंट्रेशन को बनने नहीं देगी, ऐसा योग बनता हुआ नजर आ रहा है। यदि बात करूं आपके प्रॉफिट की विदेशों से संबंधित, तो मैं कह सकता हूं कि आपको कुछ सुकून ज़रूर मिलेगा 17 तारीख के बाद, यानी कि विदेशों से संबंधित अगर कोई कार्य करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। मेरी शुभकामनाएं, मेरी बेस्ट विशेष आपके साथ हैं और पूर्ण रूप से हैं। तो अभी जो मैंने आपसे बात करी वो विशेष रूप से तीन राशियों के बारे में चर्चा करी। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो बहुत पसंद आई होगी। Kundli बनवाने, दिखाने, पूजा पाठ व रत्नों के लिए संपर्क कर सकते हैं। अभी इजाज़त चाहता हूं। नमस्कार, धन्यवाद।